आप देख रहे हैं स्वतंत खबर जन की आवाज सचाई के साथ भूमी को लेकर के लगतार आडिसन चल रहे होंगे आपने देखे होंगे कि अभी रिशी केश में भी कुछ दिन पहले आडिसन हुआ था और तमाम चर्चाओं को लेकर के इस भूमी फिल्म को लेकर के हमारे साथ भूमी फिल्म के लेखक और निर्धेशक किस्ना बगोट जी भी हमारे साथ है तो उनसे जानेंगे कि क्या इस फिल्म का उद्देश्य है और किन चीजों को लेख कर गे फिल्म आपर लेकर आरहे हैं स्वागत है आपका बगोट जी जी नमश्कार आपका भी स्वागत है आपका भी स्वागत है इस फिलम के बारे में मैं थोड़ा सही बताना चाहूँगा कि ये फिलम कालपनिक नहीं है सबसे पहली बात तो ये यर्थात है और आने वाले 10-15 साल में हर घर की कहानी ये होने वाली है जो इस फिलम में दिखाई जा रही है इस फिलम को भू कानून और उत्रकंड की जमीन को बचाना है किस तरह से माफिया जो भू किर्मिनल है वो यहां पर आके कब्जा कर रहे हैं वो इस फिलम में दिखाया गया है और ज़्यादा तर हमने जब इस फिलम को लिखना शुरू किया था तो कोशिश ये कि कि जितने भी सिक्वेंस हैं जितने भी सीन हैं जितने भी करेक्टर हैं वो रियल करेक्टर उठाये जाएं कोई भी कल्पनी करेक्टर आपको नजर नहीं आएगा इसमें गाउं में हर तरह के जो करेक्टर हैं वो इसके अंदर मौज़ोद है जो लेने वाले हैं और जो देश देना चाहती है उत्राखंड बासियों को हमारे साथ कुछ और जुड़े हैं साथ में सरी मेरबान सिंग मिया जी तो यह जो फिल्म का आज यहाँ पर सत्कुली में ऑडिशन था कैसा ऑडिशन रहा हुआ यह एक तो फिलम का में नुदेश्य यहां के लोगों को जो यहां कलाकार हैं, उनकी बहुना को उजङर करना, उने खुद इस फिलम में ले करके उनको इस भू कानुन से जोड़ना भी हमारा मुख्योदे से है और हमारे जो अबरतेवी कलाकार हैं, इन लोगों को भूमी कानुन, भूमी फिलम के माद्यम से इनको हम आगे ले रहे हैं और आप देख रहे होंगे कि लगातार हमारे साथ और भी हैं राकेश खंतवाल जी जो कि पहले भी बगुर जी के साथ फिल्मों में काम कर चुके हैं तो पुरानी जो पद्दती है गड़वाली फिल्मों की उनके बारे में हम कुछ जानेंगे कि वो क्या पद्दतियां थी और किस तरह से लेकर के पहले जो फिल्में बनती थी और अब यह जो नई फिल्म है भूमी यह नई पिक्चर गड़वाली पिक्चर साथ बड़े परदे की पिक्चर है और चक्रेचाल के बाद मैं मानता हूँ कि उसके बाद काफी लंबे समय के बाद चक्रेचाल के बाद ये जो भूमी पिकिटर है वो यहाँ पर आई है बहुत सारी फिल्मे जो है वो लगातार आई रही है लेकिन ये जो सब्जेक्ट है ये समाजीक सब्जेक्ट है ये किसी परसनल किसी कहानी नहीं जैसे कि बगूर जी का कहना है कि परसनल किसी की कहानी है तो हम उनसे लेंगे खंतवाल जी से उनके पास जाएंगे उनसे पूछेंगे कि क्या पहले की फिल्मों में था और आज ये जो फिल्म भूमी बनी है उसमें क्या अंतर है अनसार को जागरित करना जो नवोधित कलाकार है उनको एक मंच देना तो एक साथ कई उद्देष हैं इस फिल्म के जूआ तो ये बतारे कि कई उद्देशे हैं और एक आखरी सवाल में जो लेखक और निर्देशक हैं बगोड जी उनसे पूछना चाहूँगा क्योंकि ये फिल्म भूमी है भू कानून पर आधारीत है और कहीं न कहीं ये सरकार के विरूद्ध में भी जाएगी क्योंकि सरकार ने ल जो है लोगों को जाएगा वो सरकार के विरूद्ध में होगा तो इसके लिए क्या तयारिया हैं बगोड जी बहुत सारी तयारिया हैं सबसे पहले तयारी तो ये कि हमारे साथ गनानंद जी हैं हम दोनों मिलकर इस फिल्म को बना रहे हैं और ये अपने आप में ही एक अंतिकारी लोग हैं जो भू के लिए काम कर रहे हैं गरीब हो गए सेमाल जी हो गए बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन करेक्टर को हमने रियल रखा है वो अंदोलनकारी हैं और अंदोलनकारी ही इस फिल्म में दिखाई देंगे जो हमारे पत्रकार हैं वो पत्रकार के रूप में ही दिखाई देंगे इस फिलम के अंदर और जो कोशन करेंगे उनका को स्क्रिप्ट नहीं होगा वो एक नैचरल जो सवाल जैसे आप पूछ रहे हैं उसी तरह का जब आप इस फिलम को देखोगे तो आपको कहीं भी यह नहीं लगेगा कि आप किसी कालपनी की स्टूरी को रखा है और इसमें जो हमारे आर्टिस्ट हैं जैसे मिया जी ने बताए कि हमारा पूरे आल ओबर इंडिया में जहां जहां पॉसिबल हुआ हम ओडिशन ले रहे हैं क्योंकि आर्टिस्ट में बहुत ज़्यादा हैं और पूरे आल ओबर इंडिया में जितनी भी प्रतिवा गाओं गाओं में जाकर भी हम लोग उन पर प्रक्राइब को लेकि आ रहे हैं और इस बूमी के माध्यम से आपके सामने उनकी टैलेंट और उनको एक प्लेफरम कहीं नहीं सरकार इसको रोकने के लिए एक दवाओ बनाएगी तो उस पर क्या तयारिया है नहीं सरकार रोकने के पना तो 40 सीटें थी 6 सीटें नीचे चली गई अभी जब दुबारा परिसमन होगा तो उसके बाद तो अभी 20 सीटें और नीचे जाने वाली है उसके बाद हमारे पहाड़ों में सिरफ 14 बिधायक रहेंगे और 14 बिधायक जो है सिरफ एक परधानों से भी उनकी वैल्यू कम हो जाएगी अगर इसी यही जो है हाल होता रहा हमारा कोई ना पहाड़ का ना कोई मुख्य मंतरी बनेगा ना मंतरी बनेगा नहीं किसी पद पर रहेगा तो जहां तक सरकार भी इस चीज़ को रोकेगी कि यहां से यह सीटें नीचे ना जाए और एरिया मैं कहता हूँ जैस अईसे वो भी कास कर पाएगा अलागि बिदायक नीदी तो वही रहेगी न तो ऐसा तो नहीं कि दो बिदान सभाय होगी तो बिदायक नीदी बढ़ जाएगी वही सी बिदायक नीदी में इतना उसको काम करना बहुत मुश्किल है इसलिए सरकार इसको सपोर्ट करेगी दे अगर भी कारे होना चाहिए ताकि पहाड़ी छेत्रों में विकास हो सके और लगातार ये फिल्मों के माद्यम से अपनी भूमी फिल्म के माद्यम से उत्राखंड की भूमी को बचाने के लिए एक संदेश दे रहे हैं मनीस कुकसाल स्वतंत्र उत्राखंड के पौडी जिले के सत्पुली से भू फिल्म बन रही है इसमें सरकार के बिरुद्ध नहीं है में मुख्यों देश हमारा इस फिल्म को बनाने का है कि हमारे जो उत्राखंड से जो प्लाइन हो रहा है उसको रोकना है तो हमारा ये संदेश जो यहां से प्लाइन कर रहे हैं उनको ये देना है कि यहां उत्राखंड में आ करके अपनी भूमी को बचाओ और जो बाहर के लोग हमारी भूमी को खरीद रहे हैं उनसे उस भूमी को बचाईए और आप पुना जो है उत्राखंड में आ करके अपनी भूमी की रक्सा कीजिए मेन मुख्यों देशे हमारा इस भूमी फिलम बना कि अपने क्षेत्र की खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दबाएं सबसे पहले खबर को पाने के लिए